बिहार में नीतीश तेजस्वी की सरकार ने राज्य के 10 लाख युवाओं को नौकरी और 10 लाख को रोजगार देने का वादा किया था। उसी वादे को पूरा करने की दिशा में सरकार ने कदम बढ़ा दिया है। बिहार के डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव ने 4325 नवनियुक्त राजस्व कर्मचारियों को नियुक्ति पत्र दिया। मौके पर कार्यक्रम के मुख्य अतिथि सीएम नीतीश कुमार बने और विशिष्ट अतिथि डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव। कार्यक्रम की अध्यक्षता राजस्व एवं भूमि सुधार मंत्री आलोक कुमार मेहता ने की। इधर ज्वाइनिंग लेटर वितरण को लेकर बीजेपी ने सरकार के इस कार्यक्रम पर ही सवाल उठा दिए हैं और पूरी की पूरी नियुक्ति प्रक्रिया को ही फर्जी बता डाला है। बीजेपी ने आरोप लगाया कि बिहार सरकार अब नियुक्ति घोटाला कर रही है। 2 अगस्त 2022 को तत्कालीन भूमि राजस्व मंत्री रामसूरत राय ने 4325 राजस्व कर्मचारियों की नियुक्ति की। जिलों में नियुक्ति पत्र बांटे गए, पोस्टिंग भी की गई, पोस्टिंग की अपलोडिंग भी वेबसाइट पर कर दी गई। अब फिर से बिहार के मुख्यमंत्री और उपमुख्यमंत्री उन्हीं 4325 कर्मचारियों को नियुक्ति पत्र बांटा। ये कमाल की बात है। बिहार भाजपा के प्रवक्ता निखिल आनंद ने इसे जनता की आंखों में धूल झोंकने वाला काम बताया। पूर्व भूमि सुधार एवं राजस्व मंत्री रामसूरत राय का प्रेस नोट भी ट्विटर पर अपलोड किया गया, जिसमें उन्होंने लिखा कि यह प्रेस नोट विभाग ने 2 अगस्त 2022 को ट्वीट किया था, जिनमें बताया गया कि 4325 राजस्व कर्मचारियों को जिला आवंटित कर सूची वेबसाइट पर अपलोड हो चुकी है। अब बिहार के सीएम और डिप्टी सीएम नई नौकरी देने का नाटक कर नियुक्ति पत्र बांट रहे हैं।
आप मंत्री थे तो उसी समय आपने 2 अगस्त को बांट दिया था, लेकिन अब यह नियुक्ति पत्र महागठबंधन के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव फिर से बांट रहे हैं। क्या नहीं लगता है आपको ठगा जा रहा है? जनता को क्या कहना चाहिए?
भारी मुझे क्यों ठगा जा रहा है? जनता को ठगा जा रहा है, बिहार की जनता को ठगा जा रहा है और ये बहुत ही भारी विडम्बना है। यही मुख्यमंत्री जी हैं जो हमारे विभाग के अनेकों चीज जो सैंक्शन मैंने कर दिया, काम कर दिया, जैसे सर्वे का खतियान बन के तैयार आज तक वितरण नहीं किए, आपको नक्शा डिलीवर करने का था जो भी 10 दिन पहले किए हैं। यानी जो बीजेपी का सरकार था उसमें ये चाहते थे कि इनका लीडिंग हो जाएगा, इस कारण से कोई उद्घाटन नहीं करते थे, कोई काम नहीं करते थे। और 4325 कर्मचारी की जो बात आपने पूछा है, इसकी नियुक्ति, इसका पोस्टिंग, इसका नियुक्ति पत्र, सारा चीज़ 2 अगस्त को ही हो गया और तमाम जिले में जिलाधिकारी ने इसका नियुक्ति पत्र भी दिया है और हमारे नए नवनियुक्त कर्मचारी अपने अपने प्रखंड में जाके अपने अपने पंचायत में हल्का में काम भी कर रहे हैं। लगभग 1.75 महीना हो चुका है और दोबारा इसको जनता को झूठा आंकड़ा दे करके अपनी वाहवाही लुटाने के लिए, युवाओं को ठगने के लिए जो 10,000 रोजगार की बात कर रहे हैं, इन्होंने अभी नया रोजगार का कोई इजाद नहीं किया है, कोई वैकेंसी नहीं निकाला है और पुराने आंकड़ा को लेकर के जनता को आंख में धूल झोंकना चाहते हैं।
बिहार में महागठबंधन सरकार का खेल बड़ा अजीब भी है, निराला भी है। हम सभी ने देखा कि किस तरीके से एक उद्घाटन समारोह में दो रिबन के फीते बांधे गए। ऊपर वाला उप मुख्यमंत्री काटते हैं, नीचे वाला मुख्यमंत्री जी काटते हैं। इससे पहले भी एक केंद्रीय मंत्री जब बिहार में उद्घाटन समारोह में आए तो एक ही रिबन के फीते को मुख्यमंत्री जी दूसरी कैंची से काटते दिख रहे हैं। अब बिहार में नियुक्ति घोटाला महागठबंधन की सरकार करने जा रही। 2 अगस्त 2022 को बिहार के तत्कालीन भूमि राजस्व मंत्री रामसूरत राय ने 4325 राजस्व कर्मचारियों की नियुक्ति की। जिलों से नियुक्ति पत्र बांटे गए, जिला आवंटन हो चुका, पोस्टिंग की गई, पोस्टिंग को अपलोडिंग विभाग के वेबसाइट पर कर दिया गया। अब बिहार के मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री फिर से उन्हीं 4325 कर्मचारियों को नियुक्ति पत्र बांटने जा रहे हैं और ये दावा करते हैं कि 20 लाख नौकरियां देंगे। उन नियुक्तियों को भी जोड़ रहे हैं जो एनडीए सरकार के दौरान जो भारतीय जनता पार्टी कोटे के मंत्रियों ने भी जिनकी नियुक्ति की और जिनकी वेबसाइट अपलोडिंग हो गई, सार्वजनिक है। 3 अगस्त के अखबार की किसी भी खबरों में देखा जा सकता है। लेकिन ये जो शिगुफा छोड़ रहे हैं, प्रोपेगेंडा कर रहे हैं और भारतीय जनता पार्टी पर अनर्गल प्रलाप कर रहे हैं महागठबंधन के लोग, धीरे धीरे इसकी परत दर परत पोल खुल रही है।
आरोप प्रत्यारोप के बीच बीजेपी के दावों की क्या हकीकत है? क्या सच में ये नियुक्तियां पूर्व भूमि सुधार एवं राजस्व मंत्री रामसूरत राय के समय ही हो गई थी? इन सवालों पर सत्ता पक्ष की तरफ से जवाब आना बाकी है। पटना से रोहित सिंह की रिपोर्ट, bihar tak।